तो राजगढ़ से आप सुन रहे थे अमित शाह यहां पर अपना संबोधन दे रहे थे। यहां पर तीसरे चरण में वोटिंग है और यहां से रोडमल नागर और उनके सामने दिग्विजय सिंह का मुकाबला है। दिग्विजय सिंह congress के काफी सीनियर लीडर हैं और अगर चुनाव की बात कर ली जाए तो मध्य प्रदेश की छह सीटों पर वोटिंग चल रही है और इस बार पिछले पहले चरण के मुकाबले अगर देखा जाए तो वोटिंग प्रतिशत जो है अभी तक जो निकलकर सामने आया वो बहुत अच्छा प्रतिशत सामने आया है। और तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं, देखिए बड़े बड़े दिग्गज जो हैं वो यहां पर मतदान करने के लिए पहुंचे थे। शशि थरूर तिरुवनंतपुरम से, नवनीत राणा भी इसी फेज के प्रत्याशी हैं, नेहा शर्मा भागलपुर से, अजीत शर्मा भी भागलपुर से वोट करने पहुंचे थे, पप्पू यादव पूर्णिया में वोट करने पहुंचे थे, मीडिया से बात की। तेजस्वी सूर्या जो है बेंगलुरु में वोट करने के लिए पहुंचे थे। राजेंद्र शुक्ल डिप्टी सीएम है मध्य प्रदेश के, रीवा में उन्होंने वोट डाला, रीवा में वोटिंग चल रही है। एच डी देवगौड़ा जो है हासन सीट से अपना वोट कास्ट करने के लिए पहुंचे थे। अशोक चौहान नांदेड़ से, तो महेश शर्मा नोएडा से वोट करने के लिए पहुंचे। और वोट की ताकत जो है उसको आप समझिए, और आपने अगर अभी तक आपने भी वोट नहीं किया है तो वोट करने के लिए जरूर निकलिए, क्योंकि आपकी आवाज यहीं पर दर्ज होगी। इसलिए अपनी आवाज को दर्ज कराने के लिए, अपने मत को देने के लिए मतदान केंद्र जरूर पहुंचिए, बेहद जरूरी है। MP की छह लोकसभा सीटों पर वोटिंग चल रही है। Chhattisgarh की तीन लोकसभा सीटें हैं, महासमुंद, कांकेर और राजनांदगांव, जो सबसे हॉट सीट है राजनांदगांव, जहां पर bhupesh baghel congress की तरफ से पूर्व सीएम जो है वो मैदान में है और उनका मुकाबला जो है वो पूर्व, माफ कीजिएगा, वर्तमान सांसद जो हैं उनके साथ उनका मुकाबला है। BJP ने उन्हें रिपीट किया है। उधर भोजराज नाग जो हैं कांकेर से प्रत्याशी हैं। और देखिए और तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, पूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा वोट कास्ट करने के लिए गए थे। सिद्धारमैया ने भी वोट कास्ट किया। केरल के सीएम पी विजयन जो है उन्होंने भी वोट कास्ट किया। वसुंधरा राजे राजस्थान में भी चूंकि चुनाव चल रहे हैं तो वहां पर भी वोट कास्ट करने के लिए वसुंधरा राजे पहुंचे। एच डी कुमार स्वामी ने भी वोट कास्ट किया, पूर्व सीएम है कर्नाटक के। और bhupesh baghel भी अपना वोट कास्ट करने के लिए यहां पर, माफ कीजिएगा, bhupesh baghel जो हैं वो यहां पर मुआयना करने के लिए पहुंचे थे, क्योंकि प्रत्याशी हैं वो यहां से और उनका वोट जो है, वोट वो उन्होंने नहीं डाला, वोट उनका दुर्ग में है। और ये देखिए तस्वीरें और दिखा रहे हैं आपको, दस तस्वीरें, बड़े-बड़े जो नेता हैं, बड़े-बड़े जो चेहरे हैं वो वोट कास्ट करने के लिए जब पहुंचे थे, तो ये लोकतंत्र की खूबसूरत तस्वीर है, लोकतंत्र को मजबूत बनाने वाली तस्वीर है। आप भी लोकतंत्र को मजबूत बनाने में अपनी सहभागिता निभाएं। अट्ठासी सीटों पर वोटिंग जारी है। दरअसल नवासी सीटों पर वोट होना था, लेकिन मध्य प्रदेश की बैतूल एक लोकसभा सीट जो है वहां पर बीएसपी प्रत्याशी के निधन के चलते डेट जो है वो अगले चरण में फिक्स कर दी गई, आगे बढ़ा दी गई। तो और देखिए ये अलग-अलग तस्वीर आपको, हेमा मालिनी, मथुरा में भी चुनाव है, हेमा मालिनी यहां से BJP की प्रत्याशी हैं, वोट कास्ट करने के लिए पहुंची थी वहां पर, वहां की प्रत्याशी हैं, तो चूंकि सारी व्यवस्थाएं जो है वो देख रही हैं। नारायण मूर्ति बेंगलुरु में देखिए बड़े बड़े चेहरे, राहुल द्रविड़, और हमेशा एक खूबसूरत तस्वीर, राहुल द्रविड़ जब भी वोट कास्ट करने पहुंचते हैं बहुत सामान्य जीवन जीते हैं और अपनी बारी का इंतजार करते हैं। कोई वीआईपी ट्रीटमेंट वो कभी लेते हुए नजर नहीं आते। कई बार तो वो सिटी बस में सफर करते हुए भी नजर आते हैं। सुरेश गोपी ने भी देखिए वोट कास्ट किया और वो दिखा भी रहे हैं। नरसिंहपुर में देखिए बड़े किरदार हैं आशुतोष राणा, और वो भी अपना वोट कास्ट करने के लिए पहुंचे थे। मुस्कान के साथ उन्होंने स्याही जो उंगली पर लगी है वो दिखाई है। प्रकाश राज भी देखिए वोट कास्ट करने के लिए पहुंचे। तो ये बड़े-बड़े सितारे जो हैं उन्होंने भी वोट कास्ट किया, चाहे वो राहुल द्रविड़ की बात हो, आशुतोष राणा की बात हो, या फिर बेंगलुरु में प्रकाश राज जो हैं वे वोट कास्ट करने पहुंचे थे। नेहा शर्मा वोट कास्ट करने पहुंची। मथुरा में भी हेमा मालिनी यहाँ से प्रत्याशी हैं, तो वो भी यहाँ पर सारी व्यवस्थाओं का जायजा लेती हुई नजर आई हैं। अलग अलग तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं। अजीत शर्मा भागलपुर में, पप्पू यादव पूर्णिया में, महेश शर्मा नोएडा में, अशोक चौहान नांदेड़ में वोट कास्ट करने के लिए पहुंचे थे। और वोटिंग परसेंटेज आपको हम लगातार दिखाई रहे हैं कि एक बजे तक का मतदान प्रतिशत क्या कुछ रहा है। सतना में, टीकमगढ़ में चालीस चालीस फीसद वोट हो चुका है। कांकेर में बढ़ चढ़कर वोटिंग, बम्पर वोटिंग हो रही है। साठ फीसद मतदान कांकेर में एक बजे तक का दर्ज किया गया। राजनांदगांव में भी वोटिंग प्रतिशत अच्छा ही है कहा जा सकता है, क्योंकि सैंतालीस फीसद वोटिंग उससे ज्यादा बल्कि हो चुकी है यहां पर। तो ये आपको मध्य प्रदेश और Chhattisgarh की तस्वीर भी आपको हम दिखा रहे हैं। मध्य प्रदेश में बता दें कि छह सीटों पर वोटिंग है और Chhattisgarh में तीन सीटों पर, और मतदान प्रतिशत आप देख पा रहे हैं। कुल मध्य प्रदेश और Chhattisgarh की अगर बात की जाए तो नौ सीटें हैं और हमारे नब्बे संवाददाता जो हैं वो अलग-अलग जगहों से, अलग-अलग क्षेत्रों से वो वहां पर वोटिंग का पैटर्न क्या चल रहा है, वहां की खबरें क्या हैं, वो सारी जानकारियां दे रहे हैं। बीरेश ठाकुर, भोजराज नाग आमने सामने हैं, उनकी तस्वीर आप दिख रहे हैं। रूप कुमारी BJP की प्रत्याशी हैं और उधर अभिषेक सिंह जो राजनांदगांव से पूर्व सांसद भी रह चुके हैं, वो भी वोट कास्ट करने के लिए पहुंचे थे। उनका वोट यहीं पर है और उन्होंने इस लोकतंत्र की तस्वीर को सुंदर बनाने का काम किया है। तो ये तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं। मतदान करने के लिए लोगों में उत्साह कितना है ये आप देख सकते हैं। भोजराज नाग अपनी बारी का इंतजार करते हुए <coughs> नजर आ रहे हैं। बीरेश ठाकुर के सामने भोजराज नाग, दोनों कांकेर से ही प्रत्याशी हैं। नरसिंहपुर की तस्वीर देखिए, दूल्हा दुल्हन पहुंच गए। विदाई से पहले वोटिंग करने के लिए दुल्हन ने मतदान किया। दमोह की तस्वीर भी आपको दिखा रहे हैं। सतना में उत्साह भी आपको दिखा रहे हैं। देखिए गर्मी प्रचंड है। नक्सलगढ़ में भी कितनी जबरदस्त वोटिंग है। कांकेर में आपको बता दें कि कांकेर में मुठभेड़ भी हुई थी, उनतीस नक्सलियों को मार गिराया था हमारे जवानों ने। और यहां पर भी वोटिंग को लेकर कितना उत्साह है। कांकेर की जनता तो दूसरे लोकसभा क्षेत्र के मतदाता जो हैं उनको एक प्रकार से अपने बढ़े हुए मतदान प्रतिशत से ये दिखा बता रही हैं, एक संदेश दे रही हैं कि आपके हाथ की ताकत, आपके वोट की ताकत कितनी होती है, उसको उस ताकत का इस्तेमाल कीजिए। लोकतंत्र के इस पर्व में अपनी सहभागिता निभाइए। महिलाएँ बढ़ चढ़कर वोट करने के लिए पहुँची यहाँ पर और कांकेर नक्सल प्रभावित इलाका माना जाता है और कुछ जगहों पर कांकेर में आपको बता दें कि वोटिंग जो है वो तीन बजे तक की ही कुछ जगहों पर होगी और बाकी छह बजे तक, शाम छह बजे तक वोटिंग चलेगी। कांकेर के नक्सल प्रभावित इलाकों में वोटिंग तीन बजे तक का समय रखा गया है और वहाँ पर सुरक्षा की खास तैनाती की गई है। दूसरा चरण है, लोकतंत्र का ये पर्व है और इसमें आप अगर चूक जाते हैं, पहली बात तो चूकना ही नहीं है, चूकना इसलिए नहीं है क्योंकि ये देश का चुनाव है, ये आपका चुनाव है, ये आपके हाथ में जो ताकत है उसका इस्तेमाल आप करिए, क्योंकि आप अगर सवाल उठाते हैं तो सवाल ऐसे ही नहीं, सवाल अपने, सवाल अपन। तौकीर रजा BJP नेता हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनके पास चलते हैं। रजा साहब, स्वागत है आपका News18 पर। और मैं आपसे ये समझना चाह रहा हूं कि अभी जो वोटिंग पैटर्न नजर आ रहा है, पहला चरण जो था उसमें कहीं ना कहीं चिंतित नजर आए थे राजनीतिक दल, BJP बड़ी बड़ी चिंतित थी कि पहले चरण में वोटिंग प्रतिशत जो है वो कम रहा। हालाँकि अभी फाइनल तो आया नहीं वोटिंग परसेंटेज, लेकिन जिस तरीके से मध्य प्रदेश और Chhattisgarh में अच्छी वोटिंग हो रही है, क्या नजर आ रहा है?
देखिए, ऐसा है कि हाँ, माननीय मोदी जी का अपील का असर है कि लोग अब ज़ोर शोर से बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं इस मतदान के और अपनी आहुति दे रहे हैं। तो ये अपने आप में बहुत बड़ा अच्छा कदम है। मैं जनता का आभार भी साथ साथ दे रहा हूँ और मैं लोगों को और अपील करता हूँ कि अभी भी समय बचा है तो घर से निकलिए और ज़्यादा से ज़्यादा वोट दीजिए ताकि प्रतिशत भी बढ़े और आपके शहर का भी नाम, आपके लोकसभा का भी नाम एक अच्छी जगह पे पहुँचे। और ये जो माननीय मोदी जी ने अपील की, इसका मतलब यह है कि साफ सुथरा कि मोदी जी ने जो मोदी जी गारंटी के रूप में कार्य किया है, इसको जनता सर आँखों पे उठाई है। इसी कारण से वोटिंग का परसेंट भी बढ़ा है और जनता भी उनकी बात अपील को बहुत अच्छे से समझ रही है और सुनती है और तुरंत तत्काल उसकी प्रक्रिया भी देती है। तो उसका ये जीता जागता उदाहरण है।
हम्म और मुद्दे क्या जनता के बीच हैं, किन मुद्दों को लेकर जनता वोट कर रही है, आपको क्या लगता है ये बढ़ता हुआ वोटिंग परसेंटेज क्या बता रहा है?
देखिए, वोटिंग परसेंट कांकेर की अगर बात करें तो कांकेर में वोटिंग परसेंट इसलिए बढ़ा है कि वहां पर नक्सल का एक बहुत बड़े 29 के 29 नक्सली को हमारे जवानों ने मार गिराया और एक बहुत बड़ा दल जो है दलम का वो सफाया हो गया। तो वहां के जो जहां पर वोट नहीं होता था, अब वहां से भी वोट का प्रतिशत बढ़ा है, वोट ज़्यादा से ज़्यादा गिरा, इसलिए वहां का प्रतिशत बढ़ेगा।
हम्म।
और अभी आपको बता दूं, अभी और बढ़ने वाला है। जब आप रात तक पूरी जब आंकड़े आएंगे तो मेरे को ऐसा लगता है कि 80 से ऊपर भी जा सकता है ये वोट का प्रतिशत।
हम्म। हम्म।
दूसरा वहां पर घटना, दूसरी क्या है, धर्मांतरण का मुद्दा भी हावी था, लोगों ने भी हमेशा नाराजगी दिखाई।
ठीक है। हम्म।
और इसके साथ साथ अगर आप राजनांदगांव लोकसभा अगर जाएंगे तो राजनांदगांव लोकसभा में भी आप देखेंगे कि राजनांदगांव लोकसभा में पूर्व मुख्यमंत्री का भ्रष्टाचार जो है वो सर चढ़कर बोला, इसलिए जनता ने उनको उखाड़ फेंका था और इस बार भी उनको उखाड़ फेंकने के लिए बढ़ चढ़कर जनता हिस्सा ले रही है।
हम्म। हम्म।
और यही स्थिति आपके महासमुंद लोकसभा में अगर आप देखेंगे, ये गृह मंत्री इतने साल तक चुप रहे, लेकिन दूसरे लोकसभा में जाके लड़ने के लिए आ गए हैं, जो अपने समय में उन्हीं के समाज के व्यक्ति को हत्या कर दी गई थी और उन्होंने कोई कार्रवाई नहीं की, ना उसके समाज, अपने समाज के होने के बाद भी ना उनके पास घर गए।
हम्म। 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 हम्म।
और साथ साथ बाद में आ, कुछ दूसरे लोगों की भी, हमारे मुस्लिम भाइयों की भी हत्या हो गई थी, उनके लिए भी उन्होंने कोई व्यवस्था नहीं करी।
हम्म। हम्म।
तो ज, जनता इसी कारण से देखा है, इन्होंने उनका राज देखा है कि ये किस पर, प्रकार से काम करते हैं, ये इन्होंने कभी कोई वादा निभाया नहीं, इसी कारण से जनता इनको उखाड़ फेंकने के लिए तैयार बैठी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और माननीय मोदी जी की जो गारंटी, जल जीवन मिशन घर घर तक पहुंच गया है, प्रधानमंत्री आवास योजना हमने अभी आ, मोदी गारंटी ग्रुप में माननीय हमारे मुख्यमंत्री जी ने वादा पूरा कर दिया है और उसका का, काम चालू हो गया है।
हम्म। हम्म।
जो हमने घोषणा की थी मोदी गारंटी ग्रुप में, उसमें लगभग अस्सी परसेंट हमने वादे लगभग लगभग पूरे कर लिए हैं।
Chhattisgarh के मुद्दों की बात कर लेते हैं।
इसलिए जनता भी हमको सर आंखों पे उठाने बैठी है और हम ग्यारह ग्यारह
Chhattisgarh के मुद्दों पे अगर बात करें रजा साहब, तो पलायन बहुत बड़ा मुद्दा है। यहां से मजदूरी के लिए लोग पलायन करते हैं। BJP क्या कर रही है इसके लिए और अभी तक क्या किया है? बहुत बड़ा मुद्दा है स्थानीय स्तर पर ये।
देखिए, वो देखिए उसी कारण से आज देखिए अगर हमने जो आ, आ, हमने आपका जो गरीबों के लिए जो अनाज की योजना हम लोग जो चलाई हैं, इसका इन लोगों ने पाँच सालों में माननीय मोदी जी ने जो गरीब अन्न योजना के तहत उनको जो पाँच पाँच किलो चावल मुफ्त दिया जाता था, congress के शासन में भूपेश बघेल की सरकार ने उसको भी खा गए।
हम्म। मैं आपके पास आ रहा हूं। शैलेंद्र चौहान हमारे सहयोगी जो हैं वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनके पास चलते हैं। शैलेंद्र, आपके पास कुछ अपडेट है? कहां मौजूद हैं आप?
हाँ जी जी देखिए, बिल्कुल मैं खजुराहो लोकसभा सीट की जो पन्ना विधानसभा आती है, पन्ना को आप जानते होंगे कि ये सबसे बड़ा डायमंड का एक बड़ा शहर माना जाता है।
हम्म।
यहाँ पर काफ़ी प्रसिद्ध है हीरा खनन। तो यहाँ पर आज वोट परसेंट की बात करें तो अभी जो दोपहर तक का समय है, यहाँ पर वोटर्स में अच्छा खासा उत्साह है। हमने यहाँ पर काफ़ी बूथ पर गए तो सभी बूथ पर यहाँ पर पचास फीसदी से ज़्यादा मतदान हो चुका है। अगर पूरी खजुराहो लोकसभा सीट की बात करें तो चालीस फीसदी से ज़्यादा मतदान हो चुका है, यानी कि एक अच्छा अभी तक का जो दोपहर तक का जो सीन है वो काफ़ी अच्छी वोटिंग देखने को मिल रही है और वोटर्स में खासा उत्साह भी, हमने कुछ वोटर्स से बात भी की थी तो यही बताया कि भले ही देश के लिए निकलना है और वोटर्स लोकतंत्र की जो बात है कि लोकतंत्र में हमें वोट डालना चाहिए तो जागरूकता का असर है। और MP में भी खजुराहो ऐसी लोकसभा सीट है जहाँ अच्छा रुझान, अच्छा वोटर्स का देखने को उत्साह मिल रहा है। सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर अगर देखा जाए तो प्रत्याशी के तौर पे BJP के प्रदेश अध्यक्ष जो वीडी शर्मा वो यहाँ प्रत्याशी है, लेकिन जो इंडी गठबंधन का उम्मीदवार था उनका मीरा यादव, उनका पर्चा खारिज हो गया था, उसके बाद समर्थित उम्मीदवार है। लेकिन विपक्ष एक तरह से वॉकआउट होने के बाद, विपक्ष के नहीं होने के बाद भी यहाँ पर वोटर्स का जो उत्साह है वो अच्छा देखने को मिल रहा है और वोटर्स घर से निकल रहे हैं।
हम्म।
गर्मी का समय है दोपहर में भी, पर यहाँ वोट अच्छा वोट प्रतिशत है और एक अच्छा, और अभी भी अपील यहाँ जुगल किशोर मंदिर है, यहाँ पर यहाँ पर ही प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा जो प्रत्याशी वो पहुंचे थे, उन्होंने अपील भी की है ज़्यादा से ज़्यादा वोटर्स निकले, तो यहाँ वोटर्स अच्छी संख्या में निकल रहे हैं और एक ये अच्छी बात है कि उत्साह है वोटर्स में।
उत्साह है। हम आप देख रहे हैं आपको, आप जहां मौजूद हैं, धूप बड़ी कड़क है और खजुराहो तो अपने टेम्परेचर के लिए जाना ही जाता है। टेम्परेचर क्या चल रहा है, आप भी थोड़ा छांव में रहते तो आपको भी थोड़ा सा सुकून <laughs> महसूस होता। हालांकि फील्ड का काम है तो फील्ड में तो बहुत सारी चीज़ें हमको करनी ही पड़ती है, लेकिन इसका असर कहीं कुछ नज़र नहीं आ रहा गर्मी का, और वोटर में तो उत्साह बता ही रहे हैं।
हाँ देखिए, बिल्कुल हम वोट परसेंट पर ही नज़र दौड़ाएं तो साफ दिख रहा है कि बाकी MP की जो छः सीट में से पांच जो सीटें उसकी तुलना में खजुराहो में अच्छी, क्योंकि अब गर्मी काफ़ी पड़ती है और यहाँ पर अभी अड़तीस से चालीस डिग्री के बीच टेम्परेचर बताया जा रहा है, लेकिन उसके बाद भी यहाँ पर चालीस फीसदी के करीब मतदान हो चुका है, तो उसको आप समझ सकते हैं कि कितना अच्छा यहाँ उत्साह है।
हम्म। हम्म।
और शाम तक जहाँ जिला निर्वाचन अधिकारी प्रशासन का भी ये कहना है कि ऐसा माना जा रहा है कि ये करीब सत्तर फीसदी तक वोट प्रतिशत जाएगा, तो ये एक अच्छा है खजुराहो के लिए, क्योंकि पन्ना या कई पिछड़े जिले विधानसभा भी है, लेकिन इन इलाकों से भी लोग निकलकर वोट डाल रहे हैं, बूथ पर पहुंच रहे हैं।
हम्म।
अभी हालांकि संख्या थोड़ी सी कम हुई है क्योंकि अभी गर्मी तेज है, लेकिन धीरे धीरे वोटर्स आते जा रहे हैं और वोट डालते जा रहे हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है, एक चीज मैं आपसे समझना चाह रहा हूं शैलेंद्र कि जब वोटिंग का दिन जो होता है उसमें राजनीतिक दल की जो नुमाइंदे होते हैं वो पोलिंग स्टेशन के बाहर थोड़ी दूरी पर अपना टेंट लगा करके वहाँ मतदाता जो हैं उनको लाने का काम करते हैं, वहाँ नाम भी चेक होता है, वो हेल्प करवाते हैं। तो BJP की तरफ से तो प्रत्याशी हैं, हम जान ही रहे हैं वीडी शर्मा, और congress ने समर्थन दिया है, तो congress यहां पर कहीं कुछ ऐसे बाहर पोलिंग स्टेशन के बाहर congress या समाजवादी पार्टी जो समर्थन दे रही है प्रत्याशी को, उनके लोग यहां पर मौजूद नजर आ रहे हैं कि नहीं?
हाँ देखिए, बड़ा अच्छा सवाल किया आपने। ये हमने भी यहाँ पर गौर किया कि यहाँ पर जो पोलिंग बूथ के बाहर 100 मीटर की दूरी पर 200 मीटर की जो दूरी होती है उस पर जो यहाँ पर टेबल्स लगती है वो वोटिंग के लिए, जहाँ पर पर्ची मिलती है, वो आज यहाँ पर खजुराहो में बहुत ही कम देखने को मिल रही। BJP के भी लोग यहाँ पर कम है टेबल पर, क्योंकि यहाँ ऐसा लग रहा था कि BJP मान के चल रही है कि यहाँ पर अब केवल वोट ज़्यादा लाने की लड़ाई है। वहीं देखा जाए तो जो इंडी गठबंधन का जो प्रत्याशी था सपा से मीरा यादव, उनका पर्चा निरस्त होने के बाद यहाँ स्थिति बड़ी विचित्र सी हो गई है, क्योंकि जो आरबी प्रजापति को जो समर्थन तो दिया है इंडी गठबंधन ने, लेकिन आरबी प्रजापति हमने बात भी की उनसे जब वो मिले थे तो वो और या उनसे हमने ये सवाल भी किया था कि आखिर या congress के, समाजवादी पार्टी के दूसरे दलों के लोग आपके साथ नजर ही नहीं आ रहे हैं, तो उन्होंने जवाब किया कि वो लोग अपना काम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
हाँ, लेकिन उनके मन की जो टीस थी वो एक नज़र आई थी कि कहीं ना कहीं आरबी प्रजापति अकेले मोर्चा लड़ाते हुए दिख रहे हैं। वो आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की भी उन्होंने शिकायत की कि अंदर बूथ पर बैठी है और कोई सुनवाई नहीं हो रही, लेकिन congress बिल्कुल पूरी तरीके से गायब है।
हम्म।
मतलब कोई congress का कोई भी नेता यहाँ पर हमें अभी तक नजर नहीं आया पूरी खजुराहो लोकसभा सीट पर।
ठीक है, ठीक है, ममता के पास चलते हैं।
और यही स्थिति समाजवादी पार्टी।
हमारी सहयोगी ममता भी हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। आप शैलेंद्र बने रहिए। ममता, आप कहां पर मौजूद हैं, क्या अपडेट आपके पास?
बिल्कुल, देखिए उत्तर बस्तर का ये प्रवेश द्वार माना जाता है और चारमा में इस वक्त मौजूद हूँ। चारमा का जो ये बूथ है यहाँ पर इस वक्त मौजूद हूँ और आप यहाँ पर देख सकते हैं चूँकि बहुत अच्छी वोटिंग यहाँ पर मानी जा रही है। करीबन चौदह से चौदह सौ के करीबन वोटर्स हैं और नौ सौ से ज़्यादा वोटिंग वोटर्स जो है वो वोट देकर जा चुके हैं। यहाँ पर पुरुष जो मतदाता है उनकी संख्या छः सौ छियानवे है और जो महिला मतदाता है उनकी संख्या सात सौ नब्बे करीबन है। चौदह सौ अस्सी जो है टोटल वोटर्स हैं।
हम्म।
तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कतारें अभी भी लगी हुई हैं। तेज़ धूप थी, करीबन टेम्परेचर जो है वो 42 के करीबन था, लेकिन कहीं भी आप देखेंगे लोगों के चेहरे पे पसीने ज़रूर दिख रहे हैं, लेकिन उत्साह ज़रूर है। हम कोशिश करेंगे कि वोटर्स से बात करने की कि आ, किस तरीके का उत्साह जो है इस वोटिंग को लेकर है। महिलाएं भी यहाँ पर मौजूद हैं। वोट देने के लिए आप आए हैं?
जी जी।
जी, क्यों ज़रूरी है वोट देना?
बहुत अपना अधिकार है मैम।
अधिकार है, बिल्कुल।
जी।
आप यूथ वोटर हैं, आप वोट देने के लिए आई हैं, क्या सोच करके वोट देने आई हैं?
हम लोग का अधिकार है, देना ज़रूरी है।
अधिकार है।
जी।
क्या सोच करके आप वोट देंगे, क्या दिमाग में रहेगा, जहन में आपके?
बस तरक्की करे, देश आगे बढ़े।
तरक्की करे, देश आगे बढ़े। आप देख सकते हैं कि गर्मी किस तरीके से है और ये जो इस तरह से गमछे से जो है वो गर्मी की वजह से, लेकिन फिर भी कहीं उत्साह में कमी नहीं आई है।
नहीं, बिल्कुल नहीं। बड़ा जुनून है कि इतना गर्मी में कोई बात नहीं, फिर भी हम अपना वोट अधिकार अपना देंगे, चाहे गर्मी हो या बारिश हो।
गर्मी हो या बारिश हो, तो लंबी लंबी कतारें यहाँ पर मौजूद है, क्या सोच करके वोट देंगे भैया?
<clears throat> सही व्यक्ति देश में आए और देश को आगे बढ़ाए।
बिल्कुल, आप बताइए कि क्या सोचेंगे?
भैया।
सोचना तो यही है कि सबसे पहले तो ये सोचना है कि ये लोकतंत्र का महापर्व है, वो हम सबके लिए है और जितना हो सके सबको मतदान करना चाहिए। आपको अपनी सरकार चुनने का पूरा अधिकार है। जितना हो सके मतदान में हिस्सा लेना चाहिए और देश के राष्ट्र के निर्माण में अपनी भागीदारी देनी चाहिए।
बिल्कुल, देखिए लोकतंत्र का सबसे बड़ा पर्व होता है और आप जब वोट करते हैं तो सवाल करने का अधिकार भी रखते हैं, लेकिन जब आप वोट नहीं करते हैं तो सवाल करने का अधिकार नहीं रख, रखते हैं।
हम्म।
यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लगातार जो है वो मतदाता जो है वोट कर, वोटिंग के लिए जा रहे हैं और ये जो इलाका है इसको ये माना जाता है कि ये जो है बस्तर का प्रवेश द्वार माना जाता है चारामा को।
हम्म।
और यहीं से थोड़ी दूर पर कोरर से जो congress के प्रत्याशी जो है बीरेश ठाकुर हैं वो यहाँ से प्रत्याशी, और भी जो वोटर्स हैं हम उनसे बात करते हैं, बुजुर्ग भी यहाँ पर आए। आपने वोट कर लिया कि आए हुए हैं आप?
नहीं वोटर लिस्ट का वो है मतलब मतदाता और हम पहले डाल लिए।
हम्म, डाल चुके हैं जी।
हाँ।
वोट करने के लिए आए हैं आप, क्यों करना चाहिए आपको लगता है कि?
जी जी बिल्कुल बहुत। अब देश को सही उसमें अपना मतदान करके अपने सही हाथों में ले जाके अपने सही देश का संचालन हो इस कारण सही व्यक्ति को चुनना ज़रूरी रहता है।
जी, तो एक बार हम चाहेंगे कि आप दिखा दीजिए लोकतंत्र की सबसे सशक्त जो है तस्वीर है ये, और लगातार जहाँ जहाँ पर देख देख रहे हैं आप लोगों ने भी वोट किया हुआ है
ये।
जी।
जी। तो कब से आप लोग आए हुए थे यहाँ पर?
अभी आए बस दस मिनट।
अभी दस मिनट हुए हैं जी। आप अपनी बारी का इंतज़ार कर रहे हैं क्या कि हो चुका है? हो गया है तो दिखाइए।
जी।
तो आप ये देख सकते हैं कि हर जगह पे, और अभी थोड़ी ही देर बचा बचे हुए हैं, समय काफ़ी कम बचा हुआ है क्योंकि तीन बजे जो है वो यहाँ पर वोटिंग जो है वो बंद हो जाएगी, मतदान बंद हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो लोगों की जो लंबी कतारें हैं वो यहाँ पर लगी हुई हैं और तीन बजे के बाद वो जो दरवाज़ा है बाहर से बंद हो जाएगा और जितने लोग भीतर हैं वही जो है वो यहाँ पर आ पाएंगे।
हम्म।
यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मतदान केंद्रों में जो है इस तरह से व्यवस्था की गई है कि लोग जो है ठंडा पानी पी सके, क्योंकि टेम्परेचर हर जगह अगर आप देखेंगे तो 40 डिग्री से ऊपर टेम्परेचर है और इस तरह से आपको नज़र आ जाएंगे कि किसी तरह से गर्मी से राहत मिल जाए। लेकिन अगर हम बात करेंगे तो उत्साह में कहीं भी आपको कमी जो है वो नज़र नहीं आ रही है।
हम्म।
थोड़ी देर और अगर हम बात करें तो इस पूरे इलाके में इस तरफ जो है चाहे वो चारमा की बात की जाए, इस तरफ अंतागढ़ और पखांजूर की बात करें या भानुप्रतापपुर की बात करें तो तीन बजे जो है वो वोटिंग जो है वो बंद हो जाएगी।
हम्म। हम्म। ठीक है, बिल्कुल, और ज्यादा वक्त बचा नहीं है, दस मिनट के करीब बचा है।
उस तरफ अगर हम बात करें तो।
तीन बजने में कुछ सीटें ऐसी हैं जहां पर तीन बजे तक ही वोटिंग होनी है। उसके बाद ममता भी बता रही हैं कि कुछ जगहों पर वोटिंग जो है वो उसका समय समाप्त हो जाना है और गेट लगा दिए जाएंगे, जो अंदर मतदाता मौजूद रहेंगे वो वोट जरूर कर पाएंगे। और यहाँ वक्त एक छोटे से ब्रेक का है, लौटेंगे जल्द।